हेलो गाइज, अब इस पर्टिकुलर सेशन में, ये पर्टिकुलर सेशन अब बोल सकते हो कि न्यूटन लॉज ऑफ मोशन का सबसे इंपॉर्टेंट सेशन है। हाँ, इसमें प्योर मैथमेटिक्स है, लेकिन ये बहुत ही बड़े बड़े और अच्छे अच्छे क्वेश्चन सॉल्व करने में ये कंसेप्ट काम में आता है। और ध्यान में रखो, जिस तरीके से मैं यहाँ पे आपको पढ़ाने वाला हूँ वो कोई भी बुक में दिया नहीं है। मतलब वो मेरे मुझे सर ने पढ़ाया था और वो मैं किसी नोट्स में लिख के रखा था मैंने, और उसी नोट्स में यहाँ पे आपको पढ़ा रहा हूँ। ठीक है, तो ये जो मेथड है आप ध्यान में रखो, अलग अलग बुक में आपको अलग अलग मेथड्स मिलेगा, लेकिन वो सारे मेथड्स से ये मेथड अलग है। तो इस सेशन को ध्यान से देखो, ठीक है। और टॉपिक का नाम है कंस्ट्रेंट इक्वेशंस। अब ये कंस्ट्रेंट इक्वेशंस में बेसिकली दो टाइप के कंस्ट्रेंट इक्वेशंस हम लोग पढ़ने वाले हैं। एक होता है String Constraint और दूसरा होता है वेज कंस्ट्रेंट। ठीक है, तो अब इस पर्टिकुलर सेशन में हम लोग पढ़ने वाले हैं String Constraint. अब जैसे String Constraint आया तो क्या आ गई, स्ट्रिंग आ गई ना एक। हाँ, अब स्ट्रिंग के वजह से कंस्ट्रेंट क्यों है? अब कंस्ट्रेंट का इंग्लिश मीनिंग क्या होता है? लिमिटेशन। तो स्ट्रिंग ऐसे क्या लिमिट करती है, स्ट्रिंग का लिमिटेशन क्या है? अब एकदम सिंपल एग्जांपल मैं आपको देता हूँ, ठीक है। अब मुझे एक बात बताओ, जैसे मैंने आपको एक स्ट्रिंग दी, यहाँ पे आपको एक स्ट्रिंग दिख रही है। अब ये स्ट्रिंग का ये वाला जो एंड है, एकदम ये वाला एंड, let's say ये एक्स वन से यहाँ पे जा रहा है और ये वाला जो एंड है वो जा रहा है एक्स टू से। तो क्या मुझे बताओ, मैंने बोला कि भाई मेरी जो स्ट्रिंग होती है वो इनएक्सटेंसिबल होती है। इनएक्सटेंसिबल मतलब क्या, खींच नहीं सकते उसको, रबर टाइप नहीं होती वो। अब सपोज वो रबर टाइप नहीं है, और मैंने और एक एडिशनल पॉइंट बोला कि मेरी स्ट्रिंग जो है वो स्लैक नहीं होती। स्लैक मतलब क्या, उसमें टेंशन जीरो हो जाना, ठीक है। तो मेरी स्ट्रिंग सपोज खींच भी नहीं सकते और स्लैक भी नहीं हो सकती। तो इस केस में क्या होने वाला है, एक्स वन और एक्स टू दोनों इक्वली होने चाहिए ना भाई। जितना एक्स वन जाएगा, जितना ये एंड जाएगा, उतना ही ये एंड जाएगा। अब x one equal to x two होना चाहिए, ठीक है। अब ये जो x one equal to x two जो यहाँ पे बन रहा है उसके मैं कुछ रूल्स बनाता हूँ, ठीक है। ध्यान में रखना है, दिमाग नहीं लगाना है। तो यहाँ पे हम लोग कुछ साइंस कन्वेंशन डालते हैं और फिर रूल बनाते हैं। अब पहली चीज, कभी भी आपको स्ट्रिंग दिखाई दे, कभी भी आपको स्ट्रिंग दिखाई दे तो सिर्फ एंड्स को देखने का, इस एंड्स को मैं बोलूंगा नोड्स, ठीक है। इन नोड्स को देखने का, कितने नोड्स है यहाँ पे, दो है ना, एक ये और एक ये। अब ये वाला जो नोड है वो कहाँ पे जा रहा है मुझे बताओ, स्ट्रिंग के बाहर जा रहा है या स्ट्रिंग के अंदर घुस रहा है, कहाँ पे जा रहा है? देखो यहाँ पे स्ट्रिंग के बाहर जाना है ना, स्ट्रिंग के अंदर घुस रहा है क्या? नहीं, तो ये स्ट्रिंग के बाहर जा रहा है। जब स्ट्रिंग के बाहर जाता है तो प्लस साइन डालने का, तो यहाँ पे मैं प्लस साइन डालूंगा। अब मुझे बताओ ये वाला नोड स्ट्रिंग के अंदर जा रहा है बाहर जा रहा है? स्ट्रिंग के अंदर घुस रहा है ना, देखो स्ट्रिंग के लेंथ के अंदर जा रहा है।
जब अंदर जा रहा है तो मैं क्या करूंगा, माइनस साइन डालूंगा, ठीक है। तो इसको प्लस, इसको माइनस। अब मैं बोलूंगा मेरा जो स्ट्रिंग है उसका लेंथ कभी चेंज होगा क्या? नहीं होगा ना, length change in length is zero. तो यहां पे डालूंगा मैं plus x one minus x two, total change in length should be equal to zero. तो यहाँ पे मुझे क्या मिल गया, x one equal to x two. अब x one equal to x two मिल गया ना जो मुझे चाहिए था। हाँ, तो basically x one equal to x two मिलने के लिए मैंने क्या बनाया, साइन कन्वेंशन। क्या बनाया यहाँ पे साइन कन्वेंशन? स्ट्रिंग का जो नोड होता है वो स्ट्रिंग के बाहर जा रहा है तो प्लस साइन डालो, स्ट्रिंग के अंदर घुस रहा है तो माइनस साइन डालो। दिमाग में आ गया? चलो ठीक है, ये हो गया x one equal to x two. अब ये एक स्ट्रिंग है ना, ये एक स्ट्रिंग है। अब ये एक स्ट्रिंग कैसी भी हो, मतलब कोई भी डायरेक्शन में हो, मतलब मैंने सपोज बोला कुछ ये स्ट्रिंग ऐसे है या ये स्ट्रिंग कुछ ऐसे है, कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। जैसे कि मैंने यहाँ पे बोला, जैसे ये नोड जा रहा है एक्स वन से बाहर और let's say ये नोड जा रहा है एक्स टू से कुछ ऐसे। तो मुझे बताओ यहाँ पे दोनों nodes x one and x two कहाँ पे जा रहे हैं? बाहर ही जा रहे हैं ना स्ट्रिंग के, क्या अंदर जा रहे हैं? बाहर जा रहे हैं। तो मुझे बताओ यहाँ पे क्या साइन डालेंगे? प्लस। यहाँ पे भी क्या साइन डालेंगे? प्लस। तो इक्वेशन क्या आएगा इसमें, x one plus x two, total change in length should be equal to क्या होना चाहिए, जीरो, राइट। तो यहाँ पे क्या आ गया, x one is equal to minus x two. Obvious की चीज़ है, ऐसा तो हो ही नहीं सकता ना, सपोज ये भी खींच रहा है ये भी खींच रहा है तो स्ट्रिंग का लेंथ तो बढ़ना चाहिए। कभी पॉसिबल है क्या? नहीं है, क्योंकि अपना स्ट्रिंग क्या है, इनएक्सटेंसिबल, अपना स्ट्रिंग रबर नहीं है, ठीक है। तो x one should be equal to minus x two. Minus sign क्या रिप्रेजेंट करता है कि भाई तुमने जो एज्यूम किया है वो गलत है, ठीक है। सिमिलरली इसमें, अब इसमें मैं बोलता हूँ कि let's say ये एंड नीचे जा रहा है कुछ एक्स वन से, अब ये एंड यहाँ पे ऐसे जा रहा है एक्स टू से, राइट। अब मुझे बताओ इन नोड्स को देख के, यहाँ पे ये नोड बाहर जा रहा है स्ट्रिंग के या अंदर घुस रहा है? बाहर जा रहा है। तो बाहर जा रहा है तो मैं क्या साइन डालूंगा, प्लस साइन। तो यहाँ पे प्लस साइन डालूंगा, यहाँ पे क्या साइन डालूंगा, माइनस। तो क्या होगा, plus x one minus x two equal to zero. तो एक्स वन इक्वल टू क्या आ गया, एक्स टू। समझ में आया? तो रूल तो मेरा बन गया ना यहाँ पे। अब ये स्ट्रिंग ऐसे हो ऐसे हो ऐसे हो, कुछ फर्क पड़ा? नहीं पड़ा। अब यहाँ पे कितने स्ट्रिंग देख रहे थे अपन भाई, एक ही स्ट्रिंग थी ना। तो रूल नंबर टू, एक स्ट्रिंग का एक ही इक्वेशन होगा। एक स्ट्रिंग का कितना इक्वेशन होगा, एक स्ट्रिंग। और फिर क्या करने का, उसको ड्रॉ करके ऐसा कुछ कर देने का, राइट, ठीक है। अब यहाँ पे देखो x one equal to x two था, अब इसको डिफ्रेंशिएट करो, d x by d t. D x by d t क्या होता है, वेलोसिटी होती है ना। तो मैं इसको v one is equal to v two भी तो लिख सकता हूँ। डिफ्रेंशिएट किया मैंने, d x one by d t is equal to d x two by d t, v one is equal to v two. इसको और डिफ्रेंशिएट करो, d v by d t क्या होता है, एक्सेलरेशन। तो इसको मैं a one is equal to a two भी लिख सकता हूँ।
तो आइदर यहाँ पे आप एक्स वन एक्स टू लिखो, we one we to लिखो, ए वन ए टू लिखो, कुछ फर्क पड़ेगा नहीं पड़ेगा, ठीक है। अब ये हो गया मेरे स्ट्रिंग्स, मतलब मैंने एक बेसिक आपको बता दिया कि बेसिक साइन कन्वेंशन कैसे होता है। हाँ, अब यही चीज़ मुझे सपोज एग्जाम्पल में लगानी है तो मैं कैसे लगाऊंगा, तो इसके लिए मैं एक बेसिक एग्जाम्पल डालता हूँ। आपको याद होगा ये वाला जो एग्जाम्पल था वो मैंने सॉल्व किया हुआ था, याद था ना आपको कि भाई पूरा ये एग्जाम्पल मैंने सॉल्व किया हुआ था, जिसमें ये जो ब्लॉक था वो कहाँ पे जा रहा था, अब ये नीचे जा रहा था एक्सेलरेशन ए से, और ये भी ऊपर आ रहा था एक्सेलरेशन ए से, जहाँ पे मैंने दोनों को एज्यूम किया था कि भाई क्या है, ये भी ए होगा तो ये भी ए होगा, ये मैंने एज्यूम किया था। अब मैं यहाँ पे एज्यूम नहीं करूँगा, अब मैं यहाँ पे लगाऊंगा ए वन, इसको दूंगा ए टू। मुझे क्या प्रूव करना है, A one should be equal to A two, ये मुझे प्रूव करना है। लेकिन क्या यूज करके, ये जो नया मेथड है String Constraint, नोड मेथड बोलेंगे इसको, इस नोड मेथड को यूज करके। चलो देखते हैं ना, करते हैं भाई, ये ए वन है, ये ए टू है, ठीक है। अब पहले मुझे बताओ यहाँ पे कितनी स्ट्रिंग्स है, ये पूरी जो गई हुई है वही तो स्ट्रिंग है ना, तो कितनी स्ट्रिंग है यहाँ पे, एक स्ट्रिंग। हाँ देखो ये जो लटकाया हुआ है छोटा, ये नकली स्ट्रिंग है, इसका कुछ काम नहीं है, ये तो ऐसे ही था। तो बेसिकली देखा जाए तो कितना स्ट्रिंग है, एक ही तो स्ट्रिंग है ना, एक स्ट्रिंग। मैंने क्या बताया था यहाँ पे, एक स्ट्रिंग का कितना इक्वेशन होना चाहिए, एक ही इक्वेशन होना चाहिए, वन स्ट्रिंग वन इक्वेशन। लेकिन यहाँ पे एक पंगा है, यहाँ पे आप देखोगे यहाँ पे ये स्ट्रिंग एक पुली के ऊपर से जा रही है, तो आपको यहाँ पे स्ट्रिंग के कितने पार्ट्स दिख रहे हैं, दो पार्ट्स। अब उन दो पार्ट्स को बिना दिमाग लगा के सीधा वैसे के वैसे ड्रॉ करना है। ये ड्रॉ कर दिया, इसको भी ड्रॉ कर दिया, मैंने दो स्ट्रिंग्स के पार्ट्स को ड्रॉ कर दिया। अब क्या करना है मुझे बताओ, ये जो पार्ट है ये पार्ट कहाँ पे जा रहा है, ये जो नोड है, ये जो एंड है वो कहाँ पे जा रहा है, नीचे जा रहा है ना, कितने से, ए वन से, ठीक है, मैंने ड्रॉ कर दिया। ये वाला नोड, ये वाला एंड कहाँ पे जा रहा है, ऊपर जा रहा है ए टू से। ये जो बेसिक एग्जाम्पल था, इससे मैं और कुछ कुछ आपके रूल्स बना रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे जैसे पुली आ गई थी, तो पुली तो यहाँ पे मैंने डिस्कस नहीं की थी, राइट। अब ध्यान में रखना है इन दो एंड्स का क्या करना है। अब मुझे बताओ ये स्ट्रिंग है, इसमें आप देखोगे तो ये स्ट्रिंग ऐसे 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 होती है, ऐसे तो जाएगी ना, इसका मूवमेंट कैसा है, कुछ ऐसे, मतलब ये नीचे जाएगा तो स्ट्रिंग ऐसे जाएगा ना पुली के ऊपर से। अब ये जो मोशन होता है ना स्ट्रिंग का, वो नहीं लेना है अपने को, क्या लेना है, पुली का मोशन। मुझे बताओ यहाँ पे पुली कुछ मूव कर रही है, अरे नहीं कर रही ना, पुली तो फिक्स्ड है, यहाँ पे हिंज किया हुआ है यहाँ पे, या स्ट्रिंग से लटकाया हुआ है, तो पुली तो मूव नहीं कर रही है। मतलब पुली का एक्सेलरेशन क्या हो गया, जीरो। पुली का एक्सेलरेशन सपोज जीरो है, मतलब पुली ना ऊपर नीचे मूव कर रही है ना आगे पीछे, राइट। तो पुली फिक्स्ड है।
तो बिना दिमाग लगा के ये जो एंड्स है स्ट्रिंग के या नोड्स है, इनको भी फिक्स लेने का रूल बना दो। क्या करने का? फिक्स लेने का, देखने का कि भाई पुली का मूवमेंट हो रहा है या नहीं। इसमें नहीं हो रहा है, फिक्स कर दिया मैंने। अब साइन कन्वेंशन यूज करो। क्या था साइन कन्वेंशन? ये एंड कहाँ पे जा रहा है? स्ट्रिंग के बाहर निकल रहा है, अंदर बाहर निकल रहा है, तो कौन सा साइन? Plus sign. ये एंड कहाँ पे जा रहा है? अंदर, कौन सा साइन? Minus sign. तो क्या आएगा? Plus A one minus A two equal to zero. तो A one is equal to क्या होगा? ए टू। आ गया ना, प्रूव हो गया भाई A one is equal to A two. अब नॉर्मल क्वेश्चन कैसे सॉल्व करना है इसको लेके, ये तो आपको पता ही है। इक्वेशंस लिखो, सारे इक्वेशंस लिखो, राइट। अब ऐसा जो इक्वेशन बनता है ना, इसको ही हम लोग बोलते हैं कंस्ट्रेंट इक्वेशन, जो अपने टॉपिक का नाम है। इसको हम लोग क्या बोलेंगे? Constraint equation. तो इस एग्जाम्पल के लिए कंस्ट्रेंट इक्वेशन क्या आया था? A one equal to A two. समझ में आया? अब और एक एग्जाम्पल देखते हैं। अब यहाँ पे एग्जाम्पल टू मैंने ड्रॉ किया है। अब ये भी इक्वेशन मैंने सॉल्व किया हुआ था। इसमें भी मैंने क्या बोला था कि भाई इसका एक्सेलरेशन ए है तो इसका भी कितना था? ए ही था, क्योंकि इसमें एक स्ट्रिंग थी, जितना ही नीचे जाएगा उतना ही ऊपर आएगा, जितना ही नीचे जाएगा उतना ही यहाँ पे घूमेगा, राइट। अब लेता हूँ मैं इसको एक्सेलरेशन ए वन, इसका लेता हूँ मैं ए टू, ठीक है। तो मुझे क्या प्रूव करना है basically? A one equal to A two. तो मुझे पहले बताओ क्या करोगे भाई, कितनी स्ट्रिंग है यहाँ पे? एक स्ट्रिंग। रूल नंबर वन, एक स्ट्रिंग का कितना इक्वेशन? एक इक्वेशन। फिर क्या करना है, कितने पार्ट्स है वो आइडेंटिफाई करना है। कितने पार्ट्स है यहाँ पे? दो ही तो पार्ट है ना, तो दोनों पार्ट्स को ड्रॉ कर दो। दोनों पार्ट्स को ड्रॉ कर दिया मैंने, एक ऐसा था और एक ऐसा था, बिना दिमाग लगा के कर दिया मैंने ड्रॉ। फिर क्या करना है, सारे एंड्स के एक्सेलरेशंस लिखने हैं। चलो लिख देते हैं। मुझे बताओ ये वाला एंड कहाँ पे जाएगा? ए टू से इधर। ये वाला एंड कहाँ पे जा रहा है स्ट्रिंग का? ए वन से नीचे। ड्रॉ कर दिया मैंने। हाँ, अब मुझे बताओ ये पुली, मैंने क्या बोला था, स्ट्रिंग ऐसे ऐसे कर रहा है, लेकिन क्या पुली मूव कर रहा है? पुली तो भाई फिक्स्ड है ना यहाँ पे, ना ये रोटेट कर रहा है ना कुछ कर रहा है, पुली तो फिक्स्ड है। मतलब ये क्या होगा? फिक्स्ड। ये दोनों एंड्स क्या हो जाएंगे? फिक्स्ड। ये रूल आपको दिमाग में रखना है, ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, ये क्यों कैसे मत, मेथड है, दिमाग में डाल दो, ठीक है, हो गया। अब क्या करना है, साइन कन्वेंशन। अब साइन कन्वेंशन में ये अंदर जा रहा है तो यहाँ पे क्या साइन डालूंगा मैं? माइनस। ये बाहर आ रहा है तो क्या डालूंगा मैं? प्लस। तो क्या होगा यहाँ पे A one minus A two, total change in length is equal to zero. तो A one is equal to क्या होगा? ए टू। हो गया ना। एक स्ट्रिंग एक इक्वेशन, इसको हम लोग क्या बोलेंगे? Constraint equation. चीज ध्यान में दिमाग में रखो, शायद से आपको अभी समझ में नहीं आएगा मैं क्या बोल रहा हूँ। जब हम लोग बड़े बड़े पुलिस के क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो सारे एफ बी डी के इक्वेशंस तो हम लोग लिख देते हैं, जो बचता है ना, जो इक्वेशन बचता है, कभी भी नंबर ऑफ अननोन्स कभी ज़्यादा हो गया और इक्वेशंस कम पड़ गए, तो जो इक्वेशन जो बचने वाले इक्वेशंस होते हैं ना, वो कभी भी क्या होते हैं, कंस्ट्रेंट इक्वेशंस। दिमाग में रखो, आपके दिमाग में डायरेक्टली आना चाहिए, हाँ नहीं भाई कंस्ट्रेंट इक्वेशन होगा, शायद से मैंने कंस्ट्रेंट इक्वेशन नहीं लिखा है। अब आगे कुछ एग्जाम्पल्स हम लोग करेंगे तो उसमें आपको समझ में आएगा कि कैसे कंस्ट्रेंट इक्वेशन हम लोग लिखते हैं अलग अलग एग्जाम्पल्स के लिए। I hope आपको ये चीज़ समझ में आई होगी। तो इसी के ऊपर हम लोग कुछ और एग्जाम्पल सॉल्व करते हैं तो आपका String Constraint दिमाग में पूरा का पूरा बैठ जाएगा।